कैसे हैं आप सभी लोग मुझे उमीद है आप सभी लोग बहुत अच्छा होंगा मैसे की तरह और तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी इस्टुडेंट जैसे ही आप लोगों को पता है मैं प्रीविएस एर के कोश्चन्स आप लोगों के साथ डिसकस कर रहा हूं क्युक्ба स्पियी हैं breakfast स्टुडेंट फ में च đi चाहि करता हूं आप लोगों के साथ तो इस्टुडेंट जो आज हमारा रहेगा वीडियो वह रहेगा RBI grade B phase 1 math previous year questions 2017 part 1 तो आपको पता है जैसे 2016 के questions मैंने अलग-अलग part में आप लोगों के साथ discuss किये थे तो ऐसे 2017 के question भी मैं अलग-अलग part में आपके साथ discuss करने वाला हूँ अगर मैं cut off की बात करूँ 2017 का जो phase 1 का paper हुआ था उसमें math की cut off की अगर बात की जाए तो 4 marks cut off गई थी students out of 30 आप इसे अंदाजा लगा सकते हैं कि 4 number cut off जाने का मतलब क्या है 4 number cut off जाने का मतलब यह हुआ इस्टुरेंट की paper बहुत tough आया था कोई भी आपके साथ इस तरह के question discuss नहीं करेगा जहाँ पर questions बहुत जादा tough हो basic basic questions तो बहुत लोग आपको करा लेंगे लेकिन जब बात tough level की आएगी तो वहाँ पर वो नहीं आपके साथ कोई question discuss करेंगे लेकिन मैं आपके साथ सारे के सारे question discuss करने वाला हूँ और पूरी कोशिस करूँगा कि आपको बहुत अच्छे अच्छे शांदार प्यारे प्यारे method मैं बताओं अगर level की बात करें तो paper का जो level था वो काफी high level था ये cut off से ही अंदाजा लगाया जा सकता है तो student यहां पर आज part 1 है हमारा question discuss करेंगे बहुत अच्छे question discuss करने वाले हैं अलग-अलग topic के questions रहेंगे student तो previous year के question देखने के से पहले आपको सारे topic अच्छे से आने चाहिए कोई भी question आपने सबसे पहले खुद से solve करना है वीडियो को pause करके और उसके बाद question का solution आगे देखना है अगर आपको solution अच्छे लगते हैं वीडियो अच्छी लगती है जो strategy में लेके चल रहा हूँ कि जिससे आपको previous year question क्यों करा रहा हूँ मैं इसलिए करा रहा हूँ कि जिससे आप अपनी planning बना सके कि किस तरह की planning आपकी रहेगी paper को solve करने के लिए आपको level पता चल सके कि क्या level होता है paper का easy level तो बिल्कुल नहीं होता है क्योंकि cutoff फ्री चार नंबर गई है तो आप वीडियो को like जरूर करें comment करके मुझे जरूर बताया करें कि क्या आपको नहीं चीज़े मैं आपके लिए कर सकता हूँ क्योंकि जो मुझे अच्छा लगता है वो तो मैं करता ही हूँ लेकिन जो ideas आप लोग मुझे देंगे वो भी मैं यहां से पर implement जरूर करूँगा किसी student अगर अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को subscribe कर दे क्योंकि बहुत अच्छी और important चीज़े हैं इपर आपको मिलती है किलिया रहे तो students चलिए पहला question ले लेते students क्या आया था चलिए तो students first question आपके सामने है पहला question देखती है आपको पता चल जाएगा कि हाँ paper का level क्या था question कितने tough हाँ पर पूछे गए थे इसलिए जो cut off है वो 4 number गई थी सबसे पहले खुद से question पढ़ना है खुद से solve परना है चलिए मुझे उमीदे students आपने वीडियो पोस की और question को solve करने की कोशिस की और कुछ लोगोंने answer भी ले लिया होगा उनने answer मिल गया होगा लेकिन जिनने answer नहीं मिला है वो देखे किस तरीके से question होना है मैं पढ़ देता हूँ आपके लिए A and B together can do a piece of work in 16 days A and B जो 16 days में काम complete करते B and C can do the same work in 32 days and C can complete the same work in 80 days A plus B का time दिया B plus C का दिया और अकेले C का दिया after A has worked for 4 days A के 4 दिन काम करने के बाद B for 12 days B के 12 दिन काम करने के बाद time taken by C to complete the remaining job is X days A ने 4 दिन काम किया B ने 12 दिन काम किया अब C जो बचा हुआ काम है उसे X days में कर रहा है अब आगे question क्या है question तो ये भी है यहाँ पे ध्यान से सुनना P के ओ R take X minus 28 days मतलब P को जो X minus 28 days लग रहे है Q को जो है X minus 18 days लग रहे है और R को कितना X minus 8 days लग रहे है respectively to complete a job बाद समझ महीं आगे कह रहा है the three work in a rotation to complete the job with only one person working on a day काम आगे इस तरीके से complete होना है कि P के ओ R में से कोई एक ही बंदा एक दिन में काम करेगा माननी जी पहले दिन क्यों ने काम किया तो उस से अगले दिन कोन करेगा R फिर P फिर क्यों फिर R फिर P इस तरीके से चलेगा तो concept यहां पर यूज होने वाला है alternatively का दि तो time and work के सारी concept एकी question में यूज करवा रहा है बास समझ रहे हैं तो alternatively आपने पढ़ा होगा alternate days पर कैसे काम होता है वो भी हां पर concept यूज होगा आगे क्या कह रहा है who should start the job so that the job is completed in the least possible time यह कह रहा है कि P, Q, R में से कौन काम start करें जिससे की जो काम है वो सबसे कम time में हो जाए question बहुत अच्छा है 5 option आपके सामने है ध्यान से पढ़िए question पढ़के क्या पता चला सबसे पहले आप exam में गए question पढ़ेंगे question पढ़ते ही समझ में आ जाना चाहिए कि भई सबसे पहले किसकी value find out करने पड़ेगी x की क्योंकि जब तक x की value find out नहीं होगी तो P, Q, R का time में नहीं पता चल सकता कैसे find out होगी सुनो ध्यान से अब यहाँ पर बात करें कि भई A plus B अगर A plus B की बात करें तो A plus B जो है किलियर है, इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसके बाद हम लोग लेते हैं LCM, total work assume करने के लिए LCM कितना हुआ, 160, तो मैंने माल जिया, total work कितना है, 160 unit है, यह बात समझ में आई या नहीं है अब अगर total work 160 unit है, तो भई A plus B की efficiency 16 days में 160 unit, तो 1 day में कितना काम करेंगे, 10 unit तो A plus B की efficiency कितनी आगई, 10 unit, clear है, B plus C की efficiency कितनी आजाएगी, 5 unit क्योंकि 32 days में 160 unit काम करेंगे, तो 1 day में 5 unit करेंगे और student C की efficiency कितनी आजाएगी, 2 unit, मतलब efficiency मतलब per day work मतलब C जो है एक दिन में 2 unit काम करेगा B plus C कितना कर रहे है 5 unit अब आप एक बात देखें यहाँ पे अगर C कर रहे है 2 unit B plus C कर रहे है 5 unit तो B कितना कर रहे है 3 unit मतलब B की efficiency 3 unit है A plus B कर रहे है 10 जिसमें से B कर रहे है 3 तो A कितना करेगा 7 हैं जैड़ी सी बात है और सी की अपने अभी निकाली कितनी टू तो ये एबी सी की क्या आ गई एफिसेंसी आ गई आपके सामने किलियर बात समझ में आ रही कोशन उतना आसान नहीं है ध्यान से समझना पड़ेगा अब इसने कहा कि ए ने जो है कितने दिन तक काम किया चार दिन तक अब एगर चार दिन काम कर रहा है अब धिहान से सुनना ए ने चार दिन तक काम किया और एक दिन में कितना काम कर रहा है तो इन चार दिनों में कितना काम कर दिया होगा 28 यूनिट इतनी बात तो समझ में आ रही है दूसरी बात अगर बी की बात करें तो बी ने 12 देस तक काम किया जब कि भी एक दिन में कितना काम कर रहा है 3 यूनिट तो ट्वेट देस में कितना काम कर दिया होगा 36 यूनिट अग यह 96 unit कौन करेगा C, C एक दिन में कितनी टोफी खा रहा है, दो टोफी, खाने कितनी है, 96, तो कितना टाइम लग जाएगा, बताइए, बिल्कुल सही बात, divide by 2 कर दीजे, 48 days, तो C जो है, remaining work, जो है, वो 48 days में कर लेगा, 48 days में करने का मतलब है, कि 48 days किसकी value आ गई, X की value आ लग रहा है, अगर P की बात करें, तो P को लग रहा है, X minus 28, X minus 28, मतलब 48 में से कितना गया, 28, 48 में से 28 गया, तो कितना बचा, 20, मतलब P 20 days में काम कर रहा है, बात करें क्योंकि, क्यों कितने में कर रहा है, X minus 18, मतलब 48 minus 18, कितना हो गया, 30 days, अभी ध्यान से सुनना, और अगर आर की बात करें तो X-8, X-8 मतलब 48-8, कितना हो गया, 40 days, अब इस्टुवेंट यहां से यह पता चल गया, कि P 20 days में कर रहा है, क्यों 30 days में और R 40 days में, अब यह कह रहे है कि कौन स्टार्ट करेगा, इस्टुवेंट हमें सा क्या होता है, कि जब बात alternatively की होती है, तो पेर बन पे degree, तो कितना हुआ 120, Lcm कीतना हुआ 120, यह 6 unit काम करेगा, यह 4 unit करेगा, और यह कितना करेगा, 3 unit, सबसे ज edit efficiency किसकी है, P की, सब्से ज़्यादेफエ возь Sciences किसकी है, P की, तो P क prop के सब्से800 Efficiency है, तो जब कभी भी काम सबसे कम टाइम में कराना है, तो काम वो स्टार्ट करेगा जिसकी efficiency सबसे जादा है क्योंकि अगर बाद में कुछ काम बच भी जाता है तो alternate days में आप लोग देखते हो कि pair के बाद जो time बचेगा अगर मैं यहाँ पर आगे बात करूँ इतनी बात clear है आपको मैं पूरा अच्छे से समझाता हूँ अब आपको इतना तो समझ में आई गया होगा इतना समझ में आया या नहीं आया तो student अभी हम लोगों ने क्या निकाला अब ध्यान से देखो P का time निकाला 20 days क्योंका कितना time निकाला हमने 30 days और R का कितना time निकाला 40 days फिर हम पर LCM लिया तो कितना हुआ 120 यह कितना काम करेगा 6 unit यह 4 unit और यह 3 unit तो पहले दिन पी आएगा दूसरे दिन क्यों तीसरे दिन आर तो मतलब मैं खहा रहा हूं पहले दिन पी क्यों आएगा वह बता रहा हूं आपको ध्यान से सुनो तो 6 प्लस 4 प्लस 3 मतलब 3 दिन में 13 वीट काम हो जाएगा तीन दिन में कितना काम हो जाएगा 13 unit यह बाद समझ में आई या नहीं आई अब काम करना है 120 बाद समझ में आरिये काम कितना करना है 120 unit कोई डाउट इसमें अभी तक मुझे प्सक्राइए नहीं लगता कोई भी डाउट होगा तो अगर 120 13 से 120 तो डिवाइट नहीं होता कुण डिवाइड होता है 117 जस्ट इससे पहला नंबर कितनी बार जाएगा नाइन टाइम्स अभी धियान से सुनना नाइन टाइम्स तो यहां पर ही आया कि 27 देज में 117 यूनिट काम हो गया अभी कितना बचा 3 यूनिट अब एक बार बताओ 3 यूनिट करने के लिए कौन आएगा कौन आएगा P और P की Efficiency सबसे जादा है अगर एक बार बताओ जो बचा हुआ काम है 3 यूनिट उसमें P, Q, R कौन फास्ट कर सकता है जिसकी Efficiency किसकी जादा है P की तो P ही कर सकता है और नहीं कर सकता है इसके लिए इसका मतलब जब alternatively days की बात होगी तो सबसे पहले काम वो कर आएगा शुरू जिसकी Efficiency सबसे जादा होगी Efficiency किसकी जादा होगी जिससे time सबसे कम लगेगा और यहीं से हमें पता चल गया था कि time किसे कम लग रहा है P को तो P ही काम स्टार्ट करेगा जिससे की काम सबसे कम टाइम में complete हो जाएगा आगे कुछ भी करने की जडर्त नहीं लेकिन प्लानिंग और बेसिक स्ट्रोंग होने चाहिए है दोनों चीज़ स्ट्रोंग होंगे तभी होगा नेक्स कोशन देखते हैं चलिए तो कोशन नमबर टू देख लेते हैं सबसे पहले खुद से सौन कर ये वीडियो पोस्ट करके उमीद आप लोगों ने सौन किया होगा पार्टनर्शिप कोशन इतना आप लोग समझ गये होंगे यह स्टाइड बिजनिस बी और सी जोइंड हिम इन फर्स्ट यर एन बिजने स्टाट किया बी और सी ने पहली साल उसे जोइन किया कितने टाइम के लिए वो नहीं दिया गया अभी तक they invested in the ratio of 5 ratio 4 ratio 7 respectively जो उनका investment है जो उन्होंने पैसा लगाया है उसका ratio 5 ratio 4 ratio 7 है and the period for which they invested was in the ratio of 4 ratio 3 ratio 2 time का ratio दिया है कितने टाइम के लिए उन्होंने इन्वेस्ट किया 4 ratio 3 ratio 2 इतने टाइम के लिए ये ratio दिया गया है in the second year a double the investment अब दूसरे साल a ने क्या किया अपनी investment को double कर दिया b and c continue with the same investment b और c ने जो है same investment के साथी continue रखा for the same number of months as they did in the first year और उन्होंने उतने ही time के लिए पैसा लगाया second year में भी जितना उन्होंने first year में लगाया था ये दिया गया the total profit of two years was 14,000 what is the b share of profit कोशन समझ में है उमीद किलियर हो गया होगा अभी तक सुनों इधर देखो student आप लोग यह तो जानते है कि जब profit and loss की बात पाटनर्सिप की बात होती है तो जो profit होता है वो क्या होता है investment into time वो क्या होता है investment into time यह होता है यह नहीं होता है इतना पात प्रदा है अब अस्ट्रेंट यह राह यां पे A, यह यहां पे राभ B, और यह राह यां पे C, अब ध्यान से समझना इन्वेस्ट किया किस रेशो में 5, बीने इन्वेस्ट किया 4, और C ने इनवेस्ट किया कितना आगर सि 7, C ने कितना invest किया 7 इतनी बात समझ मैं पहले साल की अगर मैं बात करूं तो जो time का ratio दिया गया वो कितना है 4 ratio 3 ratio 2 इतनी बात समझ मैं अब A ने तो पहले से age ने तो business शुरू किया था इसका मतलब A तो starting से लेके last तकडा होगा अगर मैं पहले साल की बात करूं अब यहां पर अब इस 4 की value तो 12 months है तो multiply by 3 करके आया होगा तो इस 3 की value 9 months रही होगी और इसकी value 6 months रही होगी इतनी बात तो समझ में आती है और नहीं आती है बिलकुल आती होगी year में लेके चले तो और भी आसान है मतलब A ने जो है पहले साल पूरे साल के लिए invest किया B ने पहले साल कितने time के लिए invest किया है आप लोग देख रहें 9 months लेकिन year में convert करेंगे तो 9 by 12 और 9 by 12 कितना हो जाएगा 3 by 4 और C ने जो invest किया है वो half के लिए किया है 6 month के लिए किया ह 6 month का मतलब half year ये तो आया first year की बात अब second year पे चलते हैं second year पलस हो जाएगा ना अब second year में क्या कह रहा है कि second year में A ने अपने investment डबल कर दिया तो मतलब अब A का market में कितना पैसा लगा हुआ है पहले 5 लगा हुआ था अब 10 लगा हुआ है एक साल के लिए दूसरा साल पूर ज्यान से समझना और सीने भी साती रुपे लगा के रखे कितने टाइम के लिए six month के लिए मतलब दूसरे साल भी इसमें छही महीने के लिए पैसा लगाया है इतनी बास समझ में यह नहीं अब यहां पर अगर मैं देखो student तो यह कितना हो जाएगा five plus ten तो यह तो total कितना हो अगर देखें तो 15 हो गया है नहीं हो गया बास समझ में आ रही है समझना अगर यहां पर ही टोटल की मैं बात करूँ तो यह कट हो गया पर पर प्री बचाल यहां पर धूर जाएगा six by three plus three कितना हुआ six हो यह नहीं हुआ और अगर यहां पर बात की जाए तो तो कितना हो जाएगा 7 1 by 2 plus 7 1 by 2 मतलब 14 by 2 तो कितना रह जाएगा है हाँ पे 7 इतनी बात समझ में तो अब जो profit का ratio आया उनका वो कितना है 15 ratio 6 ratio 7 यह आया नहीं आया किलियर रहा है ना समझ में आ रही है बात अब जो total profit है मेरे according वो कितना है 28 लेकिन question कहा रहा है कि वो कितना है 14,000 मतलब 28 पार्ट की वेल्यू कितनी है 14,000 तो वन पार्ट की वेल्यू कितनी आ जाएगी 14,000 डिवाइड बाइ 28 तो कितनी आ जाएगी 500 वन पार्ट की वेल्यू कितनी आ गई 500 किसका profit पूछा गया है B का तो B का पास कितने पार्ट है 6 पार्ट अगर वन पार्ट की वेल्य 500 है तो 6 part की value कितनी आ जाएगी तो multiply by 500 कर दीजिए इसे भी तो कितनी आ जाएगी बताइए 3000 आ जाएगी है नहीं आ जाएगी किलियर समझ में आ रहा है भाई एक पाइट की value 500 तो 6 part की value 3000 तो B का से रागया थी थाउजन अगर A का से पूस्टा तो 15 इंटू कितना कर देते 500 15 इंटू 500 तो कितना हो जाता 75 अगर C का फूस्टे तो कितना करते ठीक है 7 इंटू 500 मतलग कितना आ जाता 35 यह बास समझ मैं यह नहीं तो इस्टुडेंट आज दो ही कोशन डिसकस कर रहा हूं क्योंकि दोनों ही कोशन काफी लेंदी लेंदी थे और मुझे लग रहा है कि यह 2017 का जो पेपर था यह बहुत प्रेसान करेगा इसी तरीके से कोशन है बह थैंक यू सो मच इस्टुडेंट्स वीडियो अच्छी लगिए तो लाइक जरूर करें थैंक यू